अस्सलाम वालेकुम, एक न्यू वीडियो के अंदर खुशामदीद। आज हम डिस्कस करेंगे थॉमस ग्रे की एक famous elegy Elegy in Country Churchyard. Thomas Gray की पैदाइश हुई थी 26 दिसंबर 1716 को और डेथ हुई 30 जुलाई 1771 में। Thomas Gray English poet, letter writer, classical scholar और कैम्ब्रिज कॉलेज में प्रोफेसर थे। ये एलिजी पब्लिश हुई थी 1751 में at the end of Augustan age. Thomas Gray इस एलिजी की वजह से बहुत ज़्यादा फेमस हुए थे। बाकी इनकी पोइट्री को देखा जाए तो वो इतनी ज़्यादा फेमस नहीं है। थॉमस ग्रे के इस वर्क को देखा जाए तो इसके अंदर कुछ ट्रेट्स ऑगस्टन एज के हैं और कुछ रोमांटिक एज के हैं, और ये इस वजह से है क्योंकि Augustan age new classical age end हो रही थी और रोमांटिक एज की बिगिनिंग थी। अगर इसकी स्ट्रक्चर को देखा जाए तो वो ऑगस्टन एज से ली गई है, और जबकि इसके थीम को देखा जाए तो वो common people, common man emotions हैं, तो ये सब कुछ रोमांटिक एज के फीचर्स हैं। अगर इसकी स्ट्रक्चर को देखा जाए तो इसके अंदर स्टैंजा क्वाट्रेन्स की फॉर्म में है, फोर लाइंस हैं पोइट्री की, और इसके अंदर आयम्बिक पेंटामीटर यूज़ किया गया है। इस एलिजी का मकसद है रिमेम्बरेंस ऑफ डेथ और दूसरा ये कि रिमेम्बरेंस आफ्टर डेथ। यूजुअली जो जितनी भी एलिजीज़ होती हैं उनका मकसद ये होता है, उन्हें इसलिए लिखा जाता है जब हम हमारी कोई करीबी शख्सियत या लोग या कोई चीज़ हमसे खो जाए, लॉस हो जाए किसी चीज़ का, तो उसके ऊपर लिखी जाती है, उसके ऊपर अफसोस किया जाता है, उसके ऊपर मौन किया जाता है। लेकिन ये एलिजी इसी वजह से फ़ेमस है क्योंकि इसके अंदर कोई स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पीपल या कोई ये एरिस्टोक्रेटिक या कोई फेमस पोइट्स, राइटर्स जिनके कोई मकाम हो, उन उनके लिए मौन नहीं किया जा रहा, बल्कि उन लोगों को डिस्कस किया जा रहा है जो कि आम आदमी लोग थे जिन्होंने ज़िंदगी में नाम नहीं कमाया लेकिन अपनी ज़िंदगी के अंदर हमेशा अच्छे तरीके से काम किया है, लेकिन वो मशहूर नहीं हो सके, उनका नाम उस तरह सामने नहीं आया। ये एलिजी ग्रेट लोगों की डेथ पे मौन नहीं करी बल्कि कॉमन पीपल की के बारे में बात कर रही है। इसके अंदर स्पीकर बताता है COUNTRY CHURCHYARD में गया हुआ है और सनसेट का बता रहा है कि सनसेट हो चुकी है और जो वहाँ के काम करने वाले लोग हैं वो थक के चले गए हैं और अब अंधेरा हो रहा है और बेल रिंग हो चुकी है कर्फ्यू की, कि अब वहाँ अंधेरे में मैं हूँ और वो कुछ कब्रें हैं, वो कुछ लोग हैं, उनकी उनकी डेथ से ह्यूमन मोर्टेलिटी के बारे में बता रहे हैं कि हर इंसान ने मरना है और ये डेथ एक ऐसी चीज़ है जो कि इक्वालिटी लाती है, जो कि रिच और पुअर सबको आनी है, जो कि फेमस और एनोनिमस सब लोगों को आनी है। तो डेथ एक ऐसी चीज़ है जो सबको एक इक्वल प्लेट के ऊपर सर्व करती है।
ये पोम एक क्लासिकल आइडिया को इन्वोक करती है जो है लैटिन फ्रेज में जिसे कहते हैं मोमेंटो मोरी, यानी कि ये बात हमें हमेशा याद रखनी चाहिए कि हमने मरना है, एक न एक दिन हमने मरना है। और जिस चर्च यार्ड के पास ये हैं, कहते हैं कि हो सकता है इसके अंदर बहुत से ऐसे लोग जिनकी डेथ हो चुकी है, उनमें से ऐसे बहुत से लोग हों जो कि पोइट हों या उनके अंदर हिडन टैलेंट्स हों, लेकिन किसी ने कभी वो देखे ना हो, लेकिन या किसी भी वजह की से वो सामने ना आ सके हों, ऐसा भी हो सकता है। और इसी थॉट की वजह से वो उन लोगों को प्रेज़ करें जिनकी डेथ हो गई है, इसलिए कि उन्होंने एक अच्छी सिंपल लाइफ गुजार दी है। उम्मीद है आपको इस टॉपिक की समझ आ गई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई भी किसी किस्म के क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much. If this video was helpful, give it big thumbs up and subscribe to my channel. Like, comment, share.